Hello friends and welcome to our channel. My name is Adarsh Krishna and you are watching Bright Academy channel. Friends, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं rank versus college SC category के स्टूडेंट के लिए और एसटी कैटेगरी के स्टूडेंट्स के लिए, यानी कि आपको कितने रैंक पे कौन से कॉलेज मिल सकती है उसके बारे में डिटेल में बात करेंगे इस वीडियो में। और ये जो मैं कट ऑफ बताऊंगा ये लास्ट ईयर का कट ऑफ है आपका आर्किटेक्चर और planning का। ओके, तो हम बात करेंगे कि आपको कितने रैंक पे कौन से कॉलेज मिल सकती है। सो गाइज, अब हम बात करते हैं different N I Ts, B I T, Mesra school of planning architecture जैसे कॉलेजेस का जो आर्किटेक्चर एंड planning का जो कट ऑफ है आपका जोसा काउंसलिंग का, उसके बारे में डिटेल में बात करते हैं। और ये जो मैं आपको कट ऑफ बताने वाला हूँ ये लास्ट ईयर का कट ऑफ है। ओके, तो जो आपकी सबसे पहले कॉलेज है वो है एम एन आई टी जयपुर या फिर कहो एन आई टी जयपुर। तो इसमें जो आर्किटेक्चर की होम स्टेट की कट ऑफ है एस सी कैटेगरी की वो है seventeen zero three, one thousand seven hundred three, यानी कि अगर आपकी रैंक 1703 रैंक के अंदर है तो आपको एससी कैटेगरी के अंदर होम स्टेट कोटा में आर्किटेक्चर मिल जाएगा एनआईटी जयपुर में। ओके, नेक्स्ट आपका होम स्टेट कोटा में एसटी कैटेगरी के लिए जो क्लोजिंग रैंक है वो है 447, ये कट ऑफ है। अगर इसके अंदर आप रैंक लेते आते हो तो आपको एनआईटी जयपुर में आर्किटेक्चर मिल जाएगा एसटी कैटेगरी के अंदर। नेक्स्ट आपका आर्किटेक्चर में अदर स्टेट के लिए, तो अदर स्टेट की जो एससी कैटेगरी की कट ऑफ है वो है five hundred eighty six, five hundred eighty six और जो अदर स्टेट में एसटी कैटेगरी की जो कट ऑफ है वो है 280। फिर आपका नेक्स्ट आता है M A N I T Bhopal. तो आप देखते हो भोपाल में जो planning एंड आर्किटेक्चर की होम स्टेट की कट ऑफ है एससी कैटेगरी में वो है 2405। फिर एसटी कैटेगरी में आपकी होम स्टेट में है जो क्लोजिंग रैंक या फिर कट ऑफ 641। फिर आपका नेक्स्ट planning में अदर स्टेट में जो एससी कैटेगरी का कट ऑफ है वो है 730, यानी इस रैंक पे आपका जो ब्रांच हुआ था ये क्लोज हुआ था planning का। ओके, नेक्स्ट आपका अदर स्टेट में एसटी कैटेगरी में जो क्लोजिंग रैंक है वो है 402। फिर नेक्स्ट बात करते हैं हम लोग आर्किटेक्चर की, तो आर्किटेक्चर में जो होम स्टेट में आपका एससी कैटेगरी का जो कट ऑफ है वो है 2595, एसटी कैटेगरी का जो कट ऑफ है वो है 567। अगर M N I T Bhopal के आर्किटेक्चर में अदर स्टेट की बात की जाए तो उसमें एससी कैटेगरी में आपका जो कट ऑफ है वो है 495। फिर आपका अदर स्टेट में एसटी कैटेगरी का जो कट ऑफ है वो है 253। नेक्स्ट आपका एनआईटी कैलिकट, तो एनआईटी कैलिकट में जो आर्किटेक्चर में आपका होम स्टेट में, होम स्टेट में जो एससी का कट ऑफ है वो है 676। फिर आपका एसटी कैटेगरी का जो कट ऑफ है वो है 1108, ओके, यानी 1108। नेक्स्ट आपका आर्किटेक्चर में अगर अदर स्टेट में बात की जाए एनआईटी कैलिकट की तो इसकी एससी कैटेगरी की कट ऑफ है 358, एसटी कैटेगरी की कट ऑफ है आपकी 81। नेक्स्ट बात करते हैं हम लोग एनआईटी हमीरपुर की, तो हमीरपुर में जो आपका आर्किटेक्चर का कट ऑफ है होम स्टेट में, होम स्टेट में एससी कैटेगरी के लिए आपका है 1989। फिर एसटी कैटेगरी के लिए जो आपका कट ऑफ है होम स्टेट में वो है 1240, यानी 1240। फिर आपकी अदर स्टेट की एनआईटी हमीरपुर में आर्किटेक्चर की कट ऑफ है एससी कैटेगरी की 559 और एसटी कैटेगरी की है 275। नेक्स्ट बात करते हैं हम लोग एनआईटी पटना की, तो एनआईटी पटना में जो आपका आर्किटेक्चर का होम स्टेट का कट ऑफ है एससी कैटेगरी का वो है 1521, यानी 1521। 1500 रैंक के अंदर अगर आप रैंक लेते आते हो तो आपको एनआईटी पटना मिलने के बहुत चांसेस हैं। ओके, फिर आपका एससी कैटेगरी का जो कट ऑफ है, एसटी कैटेगरी का जो कट ऑफ है वो है 707, नेक्स्ट आपका अदर स्टेट में एनआईटी पटना का आर्किटेक्चर में एससी कैटेगरी के लिए जो कट ऑफ है वो है 598, एसटी कैटेगरी के लिए जो कट ऑफ है वो है 290। नेक्स्ट बात करते हैं हम लोग एनआईटी रायपुर की। तो एनआईटी रायपुर में जो आपका आर्किटेक्चर के लिए होम स्टेट का कट ऑफ है एससी कैटेगरी का वो है सत्रह सौ तिरपन यानी one thousand seven hundred fifty three. अगर एसटी कैटेगरी की बात की जाए तो इसकी कट ऑफ है 443। ओके, फिर आर्किटेक्चर में आपकी जो रायपुर की बात की जाए अदर स्टेट की तो इसमें एससी कैटेगरी का कट ऑफ है 681, एसटी कैटेगरी का कट ऑफ है 271। ओके, नेक्स्ट बात करते हैं हम लोग एनआईटी राउरकेला के बारे में। तो एनआईटी राउरकेला में जो आपका आर्किटेक्चर का कट ऑफ है होम स्टेट का एससी कैटेगरी में आपका है 876, एसटी कैटेगरी में 349 और अदर स्टेट में आर्किटेक्चर के लिए एनआईटी राउरकेला में एससी कैटेगरी का कट ऑफ है 291 और एसटी के लिए है 158। नेक्स्ट बात करते हैं हम लोग nit trichy या फिर एनआईटी तिरुचिरापल्ली। तो इसमें जो आर्किटेक्चर का आपका कट ऑफ है होम स्टेट के लिए एससी कैटेगरी में वो है 271 और एसटी कैटेगरी के लिए आपका कट ऑफ है 746। नेक्स्ट बात करते हैं हम लोग अदर स्टेट की अगर आर्किटेक्चर के nit trichy की बात की जाए तो उसका जो कट ऑफ है एससी कैटेगरी में वो है 163 और एसटी कैटेगरी में जो कट ऑफ है वो है 103। अब हम बात करते हैं वीएनआईटी नागपुर के आर्किटेक्चर ब्रांच की, ठीक है। जो आपका आर्किटेक्चर का कोर्स है इसमें होम स्टेट का जो कट ऑफ है एससी कैटेगरी का वो है 482, एसटी कैटेगरी का कट ऑफ है टू, 2110। फिर आपका उसी में आर्किटेक्चर में अदर स्टेट का जो एससी कैटेगरी का कट ऑफ है वो है 684। फिर आपका एसटी कैटेगरी का कट ऑफ है 250। ओके, नेक्स्ट आपका बीआईटी मेसरा रांची झारखंड। तो इसमें जो आर्किटेक्चर के आपके होम स्टेट की कट ऑफ है, होम स्टेट की एससी का एससी कैटेगरी का है 2803, एसटी का है 1609। फिर आपका next BIT Mesra other state के आर्किटेक्चर की बात की जाए तो इसमें एससी कैटेगरी का जो कट ऑफ है वो है 675 और आपका एसटी कैटेगरी का कट ऑफ है 212। ओके, नेक्स्ट हम बात करते हैं मिजोरम यूनिवर्सिटी आइजॉल। इसके आर्किटेक्चर की ऑल इंडिया की जो कट ऑफ है, ऑल इंडिया कोटा के अंदर एससी की जो कट ऑफ है वो है 723, एसटी की जो कट ऑफ है ऑल इंडिया के अंदर वो है 385। नेक्स्ट है आपका school of planning and architecture Bhopal या फिर कह सकते हो एसपीए भोपाल, ठीक है। तो एसपीए भोपाल में जो आपका planning का ऑल इंडिया बेसिस पे जो एससी कैटेगरी का कट ऑफ है वो है 732 और एसटी का है 431। नेक्स्ट आपका एसपीए भोपाल में आर्किटेक्चर का, तो इसमें ऑल इंडिया बेसिस पे जो एससी कैटेगरी का कट ऑफ है वो है 504 और एसटी कैटेगरी का कट ऑफ है 201। ओके, नेक्स्ट है आपका एसपीए न्यू दिल्ली या फिर school of planning and architecture new Delhi. तो इसमें planning की बात की जाए तो ऑल इंडिया बेसिस पे एससी का कट ऑफ है यहाँ पे, अ, 424 और एसटी कैटेगरी का जो कट ऑफ है वो है 380। ओके, नेक्स्ट आपका एसपीए न्यू दिल्ली में आर्किटेक्चर का, तो आर्किटेक्चर का जो आपका ऑल इंडिया बेसिस पे एससी कैटेगरी का कट ऑफ है वो है 218 और ऑल इंडिया बेसिस पे एसटी कैटेगरी का जो कट ऑफ है वो है 65।
नेक्स्ट है आपका school of planning and architecture Vijayawada. तो विजयवाड़ा में अगर planning की बात की जाए तो ऑल इंडिया बेसिस पे एससी कैटेगरी का कट ऑफ है 689 और एसटी कैटेगरी का कट ऑफ है 346। फिर अगर आपका एसपीए विजयवाड़ा का आर्किटेक्चर की बात की जाए तो उसमें ऑल इंडिया बेसिस में जो आपका एससी का कट ऑफ है वो है 581 और एसटी की कट ऑफ है 245। नेक्स्ट आपका आईआईएसटी शिवपुर या फिर बोल सकते हो Indian Institute of Engineering Science and Technology Shibpur. तो इसमें architecture town and region planning की जो बात की जाए अगर कट ऑफ की तो होम स्टेट एससी कैटेगरी का जो कट ऑफ है वो है 137 और होम स्टेट एसटी कैटेगरी का जो कट ऑफ है वो है 307। और अदर स्टेट में एससी कैटेगरी का कट ऑफ है आर्किटेक्चर के लिए आपका एससी कैटेगरी में 622 और एसटी कैटेगरी में 166। सो गाइज, इस वीडियो में हमने बात की डिफरेंट जो आर्किटेक्चर और planning कॉलेजेस हैं उसके जोसा कट ऑफ के बारे में, जो लास्ट ईयर की उसकी कट ऑफ थी। Okay, so that's all in this video guys. If you find any query please let us know in the comment section and do subscribe to our channel to get more updates. Thanks for watching.